इधर पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की याचिका पर झारखंड हाईकोर्ट में आज सुनवाई होनी है। न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में ये सुनवाई होगी। पूर्व मुख्यमंत्री ने पीएमएलए कोर्ट के फैसले को चुनौती दी है और बजट सत्र में शामिल होने की आग्रह वाली याचिका को पीएमएलए कोर्ट ने खारिज किया था, जिसे पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने चुनौती दी है। इसके साथ ही आपको ये भी बता दें कि पीएमएलए की विशेष धाराओं का हवाला दिया गया था। अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी नीरज जुड़े हुए हैं। नीरज, हेमंत सोरेन की याचिका पर हाई कोर्ट में आज सुनवाई होनी है, क्या कुछ जानकारी है इसको लेकर?
देखिए, कल विशेष अदालत में हेमंत सोरेन की याचिका पर जहां हेमंत सोरेन ने आज से शुरू हो रहे विशेष सत्र में शामिल होने की आग्रह किया था, लेकिन पीएमएलए की विशेष अदालत ने पीएमएलए के धाराओं को हवाला देते हुए उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। और ऐसे में अब हेमंत सोरेन झारखंड हाईकोर्ट पहुंच गए हैं और हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की है और पीएमएलए कोर्ट के जो फैसला है उसको चुनौती दी है। और आज जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में सुनवाई होनी है। और देखिए, अगर हम बात करें याचिका की, याचिका के माध्यम से ये कहा गया है कि जो बजट सत्र है उसमें मनी बिल पेश करके किया जाता है हर दिन, ऐसे में हेमंत सोरेन का जो वोटिंग है वो महत्वपूर्ण हो जाता है, इसलिए उन्हें भी इस बजट सत्र में शामिल होने की जो परमिशन है वो मिलनी चाहिए। लेकिन कल जो सुनवाई हुई थी पीएमएलए कोर्ट में, उसमें ईडी के अधिवक्ताओं ने विरोध किया था और ये कहा था कि पीएमएलए के धाराओं के अंतर्गत जो है उन्हें इस तरह की जो छूट है, उस तरह की परमिशन है वो नहीं मिलनी चाहिए। इसके बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और कल जो है कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है और फैसला के तहत जो है उनकी याचिका को खारिज कर दिया है। तो आज जब झारखंड हाईकोर्ट में सुनवाई होगी तब देखने वाली बात होगी क्या कुछ होता है, हेमंत सोरेन की अधिवक्ता जो है राजीव रंजन वो क्या कुछ कहते हैं और ईडी के जो अधिवक्ता है वो क्या कुछ कहते हैं और क्या हेमंत सोरेन को आगामी बजट सत्र जो आज से शुरू हो रहा है बजट सत्र उसमें शामिल होने की जो परमिशन वो मिलती है कि नहीं।
जी नीरज, बजट सत्र जो होता है वो काफी महत्वपूर्ण होता है। इसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की याचिका को खारिज कर दिया गया, उन्हें वहां पर शामिल होने की इजाजत नहीं मिली। इस बार बजट सत्र छोटा भी रखा गया है, कितना असर पड़ेगा अगर हेमंत सोरेन इस बजट सत्र में शामिल नहीं होंगे?
देखिए, बजट जो है काफी महत्वपूर्ण हो जाता है और इस सरकार का आखिरी बजट है और कहीं ना कहीं इस बजट के माध्यम से बहुत सारे ऐसे योजनाएं होते हैं वो की जाती है। लेकिन देखिए, ये कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण हो जाता है और इस बजट सत्र के माध्यम से जो है कई योजनाएं लाई जाती है, कई सारे ऐसे जो मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं सदन में उठाई जाती है, बहस होती है, सलाह ली जाती है, तो काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। और जिस तरह से मैंने कहा कि मनी बिल जो है वो हर दिन पेश किया जाता है और उस बिल के माध्यम से जो है वोटिंग भी होती है उस बिल को लेकर कि इसमें किस तरह से जो है वोटिंग, वो बिल जो है आगे पास हो या फिर ना हो, क्योंकि विपक्ष में भी बहुत सारे वोट पड़ते हैं, ऐसे में हर एक विधायक की जो वोट है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। तो इसलिए जो है हेमंत सोरेन की ओर से जो है ये पक्ष रखा गया था और कहा गया था कि ये उनका शामिल होना बहुत जरूरी हो जाता है। लेकिन ये अब कोर्ट के डिसीजन पे डिपेंड करेगा कोर्ट क्या कुछ चाहती है और क्या कुछ डिसीजन आता है।
जी नीरज, जहां तक बात की जाए तो पीएमएलए की विशेष अदालत ने उनकी याचिका को खारिज कर दिया था, उन्होंने विशेष धाराओं का हवाला दिया था। अब क्या क्या लगता है कि पीएमएलए कोर्ट से उन्हें इजाजत मिलेगी?
देखिए, झारखंड हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है और क्या कुछ जो आधार है वो दिया जाएगा उस पर डिपेंड करेगा, क्योंकि हेमंत सोरेन की ओर से जो राजीव रंजन अधिवक्ता है वो पक्ष रखते हुए नजर आएंगे। ईडी की ओर से हो सकता है कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल पक्ष रखे या फिर ईडी की ओर से जो है राजीव जो है वो पक्ष रखे, लेकिन डिपेंड करेगा वो कि आज क्या कुछ सुनवाई में होता है। हालांकि जो हेमंत सोरेन के अधिवक्ता है वो बहुत सारे ऐसे आधार देने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इससे पहले जब पीएमएलए कोर्ट में सुनवाई हुई थी उसमें आधार दिया गया था कि बहुत सारे ऐसे विधायक हैं वो जेल में रहने के दौरान जो है उन्हें कोर्ट से विशेष परमिशन मिल चुकी है और वो सत्र में शामिल हो चुके हैं। ऐसे में हेमंत सोरेन को भी परमिशन मिलना चाहिए ताकि वो भी सत्र में शामिल हो सके।
जी नीरज, बिल्कुल। फिलहाल इस जानकारी के लिए आपका धन्यवाद।
5 राज्य, 61 शहर, 150 प्रोजेक्ट और एक वास्तु विहार। नई सोच, नया घर, बनाए रखिए अपना प्यार। सेवा में है वास्तु विहार।